Welcome बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे ये हमारे देश का मानचित्र है, हमारे भारत का मानचित्र है। और हम लोग एक पोएम पढ़ेंगे जिसमें हमारे देश के बारे में कई सारी चीज़ें बतलाई गई है और ये बहुत ही सुंदर पोएम है। तो आइए देखते हैं हम लोग ये कौन सा पोएम है। बिल्कुल आप लोगों ने सही पहचाना, इस पोएम का नाम है धरती माता। इसके बारे में पढ़ेंगे। आप लोग देख के तो पहचान गए होंगे। यह Class 2 का हिंदी बुक है और इसमें यह प्रथम चैप्टर है। प्रथम किरण का मतलब है चैप्टर 1, और चैप्टर 1 में धरती माता के बारे में एक बहुत ही सुंदर कविता दी हुई है। आइए हम लोग इसको पढ़ते हैं और इसके बारे में जानते हैं। मैं हूं दुलारचंद दास और स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। यह धरती मेरी माता है, कनकन यह गीत सुनाता है। नदियाँ मेरी पर्वत मेरा, शिखरों का मुकुट हमारा है। केसर क्यारी सागर मेरा, लहरों का गीत हमारा है। यह धरती मेरी माता है। बच्चों, हम लोग जानते हैं कि हमारा यह धरती, हमारा यह देश, इसको हम अपनी माँ समझते हैं। इसीलिए यह कहा गया है कि यह धरती मेरी माता है। कनकन यह गीत सुनाता है, मतलब इस देश का एक एक कण, एक एक चीज़ यही गीत सुनाता है कि यह धरती मेरी माता है। नदियाँ मेरी पर्वत मेरा, शिखरों का मुकुट हमारा है। इस देश में बहने वाली नदियाँ, बहुत सारी नदियाँ हैं हमारे देश में। आप लोग और ऊंचे क्लास में जाएंगे तो इसके बारे में पढ़ेंगे। यहाँ बहुत सारे पर्वत हैं, पर्वत मतलब पहाड़ हो गया। तो नदियाँ मेरी पर्वत मेरा, मतलब ये सारी चीज़ें जो भी है वो हम लोगों की है, मतलब इस देश के लोगों की। शिखरों का मुकुट हमारा है। शिखरों का मतलब हो गया इस देश में कई सारे पहाड़ हैं, वो मुकुट की तरह हैं, भारत माता की मुकुट की तरह हैं, वो भी सारे पहाड़ जो है वो सारे हमारे हैं। केसर क्यारी सागर मेरा, केसर की क्यारी जो है, केसर का खेती जहाँ होता है, केसर की खेती कश्मीर में होता है, तो वो केसर की क्यारी सागर, दक्षिण में जो सागर है, हमारे देश के तीन तरफ सागर है। दक्षिण में हिंद महासागर, पूरब में बंगाल की खाड़ी और पश्चिम में अरब सागर। तीन तरफ से हमारा देश सागरों से घिरा हुआ है, इसीलिए कहता है सागर मेरा, मतलब यह सागर हमारा है। लहरों का गीत हमारा है। सागर में लहरें उठती रहती है, वो लहरें जो गीत गाती है वो भी हमारा है। नीले नभ की शीतल छाया, रिमझिम संगीत हमारा है। इंद्रधनुष की मोहक माया, नंदनवन यही हमारा है। नीले नभ, ये आसमान जो है वो नीले कलर का हम लोग को दिखाई देता है, तो वहाँ से जो छाया आती है, मतलब ऊपर में जब बादल छा जाता है और जो छाया मिलती है वो छाया भी हम ही लोग का है। रिमझिम संगीत, रिमझिम संगीत, बारिश की बूंदें जो होती है उसमें टप टप की जो आवाज़ सुनाई देती है वो एक संगीत की तरह लगता है हमें।
और वह संगीत भी हमारा है। इंद्रधनुष की मोहक माया, इंद्रधनुष कभी कभी हम लोग देखते हैं आसमान में जब पानी बरसने के बाद, जैसे बारिश हुई और फिर बारिश रुक गई, फिर वो धूप निकल आता है तुरंत, वैसी स्थिति में क्या होता है, हमें इंद्रधनुष दिखाई देता है। इंद्रधनुष बहुत ही मनमोहक होता है, वो हमें देखने में बहुत ही आकर्षक लगता है, लगता है कि हम उसे देखते रहें, उसमें हम लोग खो जाते हैं। तो वह इंद्रधनुष की मोहक माया जो है वह भी हमारा ही है। नंदनवन यही हमारा है। नंदनवन इंद्र का एक बगीचा है जो बहुत ही मनमोहक है। तो हमारे यहाँ तो स्वर्ग की वैसी बगीचा नहीं है, लेकिन हमारा हिंदुस्तान किसी स्वर्ग से कम नहीं है। यहाँ का जो वन है और बगीचे हैं वो नंदनवन, स्वर्ग में जो नंदनवन है उससे कहीं कम नहीं है। तो ये कहता है कि नंदनवन यही हमारा है, यहाँ का जो वन है वही हमारे लिए नंदनवन है। भंवरों का वह गुनगुन गुंजन सतदल संसार हमारा है, कावेरी का कलकल कूजन रक्षा में खड़ा दुधारा है। भंवरों का गुनगुन गुंजन, भंवरा आप लोग देखे होंगे, एक ब्लैक कलर का, ब्लैक काला रंग का एक कीड़ा होता है, वह जब उड़ता है तो उसका गुनगुन गुनगुन सा आवाज़ सुनाई देता है, इसीलिए गुनगुन गुंजन बोल रहा है यहाँ। वो गूंजता है, उसकी आवाज़ सुनाई देता है, वो गूंजने की तरह लगता है हम लोगों को। सतदल संसार, सतदल संसार का अर्थ है कि कमल का जो फूल होता है वो कई सारे तालाबों में बहुत सारे कमल का फूल खिलता है, वह हमें देखने में बहुत सुंदर लगता है। तो वह सतदल संसार, वह कमलों का जो संसार है, कमल फूलों का जो संसार है वह भी हमारा है। कावेरी का कलकल कूजन, कावेरी, कावेरी नदी के बारे में बात कर रहा है। कावेरी नदी या कोई भी नदी बहती है तो एक आवाज़ करके बहती, कलकल की आवाज़, तो उसकी आवाज़ जो है वह नदी और उसकी आवाज़ वह भी हमारा है। रक्षा में खड़ा दुधारा है, दुधारा, रक्षा में खड़ा दुधारा मतलब दोनों तरफ से हमारी रक्षा होती है। जैसे कि उत्तर में हिमालय हमारी रक्षा करता है और दक्षिण में हिंद महासागर है, पूरब में बंगाल की खाड़ी है, तीन तरफ जो समुद्र से घिरा हुआ हमारा देश है वह हमारा रक्षा करता है। इस तरह से दुधारा का अर्थ यही होता है कि हमारे दोनों तरफ से हमारे देश की रक्षा होता है। यह धरती मेरी माता है, कनकन यह गीत सुनाता है। ऊपर वाली लाइन फिर से दोहराई गई है कि यह धरती मेरी माता है, कनकन यह गीत सुनाता है। इसका अर्थ यही है कि इस देश का एक एक कण, एक एक जर्रा यही गीत सुनाता है कि यह धरती मेरी माता है, यह धरती मेरी माता है। देश से संबंधित कोई भी पोयम हो या कोई स्टोरी वाला चैप्टर हो, मुझसे कभी छूटता नहीं और मैं वैसे चैप्टर को छोड़ने वाला भी नहीं हूँ। मैं उसका वीडियो ज़रूर बनाऊँगा और आप लोग मेरा साथ दें। यहाँ पर यह कविता समाप्त हो जाती है और आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिए हुए हैं।
ये है इस चैप्टर के क्वेश्चंस। यहाँ पे कुछ आक्रांत शब्द दिए हुए हैं, संयुक्त शब्द दिए हुए हैं, शब्दों के अर्थ या वर्ड मीनिंग्स दिए हुए हैं। जैसे शिखर, शिखर का मतलब चोटी, गगन, गगन का मतलब आकाश। इसको पढ़कर आप लोग ठीक से याद कर लेंगे। और 4 नंबर में वाक्य बनाने के लिए कहा गया है, जैसे कि मुकुट, सागर, इस तरह से कई सारे वर्ड दिए हुए हैं। और 5 नंबर में निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर दें, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं। तो आइए मैं आप लोगों को इसके आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर 1 का क्वेश्चन आंसर। वाक्य बनाएं, यहाँ पे सारे वाक्य बना दिए गए हैं। मुकुट, मुकुट सुंदर है। सागर, सागर विशाल है। लहर, लहर तेज है। संगीत, संगीत मधुर है। इंद्रधनुष, इंद्रधनुष में 7 रंग हैं। रक्षा, सबकी रक्षा करो। पर्वत, पर्वत बड़ा है। शिखर, शिखर ऊंची है। 5 नंबर में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। यह धरती मेरे लिए क्या है? यह धरती मेरे लिए माता के समान है। इस धरती का क्या नाम है? इस धरती का नाम भारत माता है। इस धरती पर क्या क्या है? इस धरती पर पर्वत, नदियाँ, पेड़ और पौधे हैं। शिखरों का मुकुट का क्या अर्थ है? शिखरों का मुकुट का अर्थ है पर्वतों पर जमी बर्फ। केसर की क्यारी कहाँ है? केसर की क्यारी कश्मीर में है। रिमझिम संगीत से आप क्या समझते हैं? रिमझिम संगीत का अर्थ है बारिश की बूंदों की आवाज़। सतदल संसार कहाँ है? सतदल संसार भारत में है। और यहाँ पे चैप्टर 1 पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को यह वीडियो आपकी पढ़ाई में ज़रा भी हेल्पफुल होता है तो आप लोग हमारे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और हमारे साथ लगातार बने रहें। हमारे कई वीडियो आ चुके हैं और बहुत सारी वीडियो आने वाले हैं, इसलिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए हम लोग अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए अगले वीडियो में चलते हैं।